देखो सिम्रन तुम शायद मेरी बात समझ नहीं रही हो मिस्टर सिंग मिस्ट भारगव अगर आप चाहे तो हम मिस्टर शेकर सकसेरा को यहीं बुला लाते आप खुद बात कर लीजे कोई फाइदा नहीं अब मैं आपकी तरह ही सिर्फ एक कॉर्परेट लॉयर हूँ साबुन और तेल बेचने वाली कमपनीज के केसिस लड़ते हुए मैं बहुत खुश हूँ मुर्डर, रेप, चोरी इन सब से मैं उप चुकी हूँ वैसे भी मैं इस वक्ते केस में बिजी हूँ मैं जानता हूँ तुम्हें केस में बिजी हो मगर वो केस इंतजार कर सकता है बहुत जिद्धी हो तुम मैं जानता हूँ सिम्रन इस वक्त मैं तुम्हें कितनी भी बड़ी ओफर दे दूँ तुम्हें केस नहीं लड़ोगी इसलिए तुमसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ शेखर सक्सेना की जान बचा लो कानून ने उसे फांसी दे दी तो न सिर्फ एक प्रामिसिंग जेनलिस्ट बलके एक अच्छे इंसान के साथ बहुत नाइंसाफी होगी आप बैठी मेडम मैं सापको खवर करता हूँ मिस्स सिम्रिन भारगव शेखर सक्सेना लगता ये कलर बलाइक अभी भी आपका फेवरिट है जियां पांच साल पहले भी आपने इसी तरह के कपड़े पहने थे बार असोसियेशन के फांक्शन पे नवेंबर 1996 तब मैं एक मामुली जर्नलिस था बड़ी अच्छी स्पीच दी थी आपने वो शेर में बढ़ते हुए क्राइम के बारे में क्या आप अब भी स्पीच देते देते उसी तरह गुसा हो जाती है अब तो मैं स्पीच ही नहीं देती पर आपकी यादाश्ट बहुत अच्छी है बहुत अच्छी हो तो याद रजाती है मैं सिमरन अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आपने उस दिन अपनी स्पीच में ये भी कहा था कि आपको फूल बहुत पसंद है क्योंकि खिलते हुए भूलों को देखके इनसान खुद पूरी तरह खिल जाता है सारे दुख, सारी तकलीफों के बावजूद अपनी मन्जिल तक पहुँचने की उसकी तमन्ना दुगनी हो जाती है यही कहा था न आपने? हाँ, कहा तो था उस वक्त मैं सिर्फ किताबी बातें किया करती थी जिंदगी ने शायद तब तक कुछ सिखाए ही नहीं था मुझे पर अब मैं जान गई हूँ फूल कितने भी खूबसुरत हो उन्हें मुर्जाना ही बढ़ता है पर मुर्जाने से पहले वो अपनी खुश्बू दूसरों को दे जाते हैं आप ही सोचे मिस भारगफ कि अगर मुर्जा जाने के डर से फूल किनना बन करतेते तो शायद दुनिया इतनी खूबसूरत ना होती आप कहना क्या चाहते हैं? यही कि कोई एक हाथसा इसले से सिर्फ आप ही की नहीं मुझ जैसे बहुत से लोगों की जिन्दगी पर भी असर बढ़ता है जो जिन्दगी जीना चाहते हैं मैंने अपनी बीवी को नहीं मारा मिस्सेमरा पर मैंने आपसे कप पूछा? आप केस लड़ती तब तो पूछती? शायद नहीं क्योंकि केस लड़ने से पहले मैं खुद सच और जूट का पता लगाती हूँ तो लगा रीजे पता, कर लीजे तसली अगर आपने लड़ा तो मैं ये केस जरूर जीत जाऊंगा और मैं जीतना चाहता हूँ क्योंकि मैं जीना चाहता हूँ अमित इनोविजन का केस हम विदाओ ख्लूज नहीं लड़ सकते हूँ हम जिने ढूनते फिड़ते हैं शहर की कलियों में वो बैठे हैं मेरे अपने ही घर के दर्वासे पे मैं बैठ सकता हूँ आप जो चाहिक कर सकते हैं भई एक समाने में मैं और सिमरन जी दोनों साथ साथ मिलके मुझरमों को सजा दिलाने का काम किया करते थे पर अप सुना है कि ये मुझरमों को छुडाने का काम शुरू करने वाले हैं मैंने सुना है कि आप शेकर सकसेना का केस अपने हाथ में लेने वाली है गलत मेरी मानिये तो इस गलत को सही में तबदील करी डालिये भई खेल का नशा तो तभी चड़ता है जब सामने वाला खिलाड़ी पुराना हो और असली खेल वही है जिसमें आखिर तक पताना चले कि जीत किसकी होगी वो सजीत के बारे में सुना आपने अरे वही जिसे मैंने और आपने मिलके सजा दिलवाई थे सुना है कि कल राट साले ने लौक अप में फास ही लगा ली खुद को बसे अच्छे ही हुआ किसट किसट के कैदियों की तरह मरने से तो बहतर है कि एक ही जटके मैं खत्म कर ले साल चार साल पहले अजीत के केस में मैं सरकारी वकील थी इंस्पेक्टर लोखंडे की चार्चीट में भरोसा करके पूरी इमानदारी से केस लड़ा था मैंने अजीत की माँ चीक चीक कर मुझसे कहती रही कि उसका बेटा बेगुना है पर मैंने उसकी बचाए लोखंडे के लाए हुए कवाहों पे जादा विश्वास किया और अजीत को मरकेद की ससा हो गई बात में मुझे पता चला कि लोखंडे ने अपने किसी छोटे मोटे मतलब को पूरा करने के लिए यह सब किया था अजीत की बेगुनाही के जबूत है उसके पास पर उसने मुझसे उनका जिक्र तक नहीं किया तुम बेकार में परिशान हो रही हो सिम्रन एक तो मुझे लगता है कि अजीत के केस में तुम्हारा कोई कसूर ही नहीं अगर है भी तो ये दाख शेखर सकसेना का केस लड़ने से कैसे मिठ सकता है एक बेगुना मेरी वज़ा से अपनी जान कवा चुका है और दूसरा बेगुना मेरी वज़ा से भाजी चुड़ने से बच क्या दो हो सकता है मैं अपने आप से दुबारा आँक मिला सकू तुम्हें एक खलती चुपाने के लिए दूसरी खलती कर रही हो सिम्रन अमित इस केस में मुझे तुम्हारी मादद चाहिए मैं तो तुम्हारे साथ होई सिम्रन पर सोच लो शेखर सकसेना सच मुझ गिल्टी हुआ तो अगर केस के दौरान मुझे पता चला कि आप सच मुझ गिल्टी है या आपने मुझसे कभी जूट बोलने की कोशिश की तो मैं ये केस उसी वक्त बीच में ही छोड़ दूँगी मुझे आपकी अपसे जूट बोलूँगा मुझे आपकी अपॉइंट में डायरीज, पिछली बैंक स्टेटमेंट्मेंट्स, पब्लिक मीटिंग के डीटेल्स, ये सब चाहिए एक और बात जब तक ये केस खत नहीं हो जाता मैं चाहती हूँ कि आप किसी भी पब्लिक मीटिंग पर न जाएं, नहीं आप किसी भी पेपर के लिए कोई आर्टिकल लिखे और नहीं आपकी कोई भी तस्वीर कहीं भी छपे जज और पब्लिक, दोनों को ये नहीं लगना चाहिए कि हम उन्हें प्रभावत करने की कोशिश कर रहे हैं दूसरा, उनके सामने आपको अपनी चाल, अपनी बातचीत, अपने रवईये से हमेशा यही दिखाना होगा कि अपनी पत्नी के मर्डर के बाद आप बिल्कुल तूट गए है मैं तूटा हुआ हूँ, मिस भारगव एक बात मैं आपसे भी कहना चाहती हूँ, मिस्टर सिंगर कि आप या आपकी कमपनी का कोई भी वकील मुझे अपनी मदद के लिए नहीं चाहिए मैं ये केस अकेले लड़ूँगी, और जो भी मदद करनी होगी, अमित करेगा मैं इस केस को एक आम केस की शक्ल देना चाहती हूँ ओके आप जैसा कहोगी, वैसा ही होगा मिस्टर लोखंडे, मैंने आपकी सलाह मान ली है शेखर सक्सेना का केस मैंने अपने हाथ में ले लिया है चलो, अच्छा है केस में कुछ रस्तो आया कही मैडम, मैं आपके किस काम आ सकता हूँ काम तो आप किसी के क्या आएंगे, मिस्टर लोखंडे मैं तो सिर्फ इतना कहने आई हूँ कि आपने जो अजीत के साथ किया था, वो गंदी नाली का कीड़ा था वो अजीत अच्छा हुआ साले ने खुदकुर्शी कर ली, वरना जिन्दगी भर, एडियार अगरता हुए रह जाता पर हाँ आपका ये जो नया क्लाइंट है ना, ये थोड़ा सा पड़ा लिखा है, समझदार है समझाईयों से, कि हमसे पंगा ना ले, सीधे सीधे अपना जुर्म कुबूल कर ले हो सकता है कि कानून, थोड़ी बहुत रियायत उसके साथ कर दे कानून के बारे में मैं तुमसे जादा जानती हूँ लोखंडे एक बात अच्छी तरह से समझ लो, अगर तुमने जान बूच कर ऐसा कोई सुबूत छपाने की कोशिश की जिससे शेखा सकसेना बेगुना साबित हो सकता है, तो अंडर सेक्शन थ्री बस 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 बस